जब से 30 रुक्षा योजना के ओनलाइन आवजन इमित्र पे शुरू हुए है तब से इमित्र क्योस्क इस बात से परेशान है कि इसके ओनलाइन आवजन के लिए जो आपलाइन पॉरम है वो कौन सा लगाना है उस पॉरम के पीछे क्या-क्या डोक्युमेंट्स लगना करने है और इसके साथ इसके अंदर जो जास्क परपत्र लगते हैं वो कौन से लगाने हैं और किस किस से परमानित करवाने हैं तो इस परकार की जानकारी के लिए सबी इमित्र क्योस्क परेशान है और इस परकार की जानकारी आपको कहीं पर भी नहीं मिल रही होगी अगर आपने क कि मन में कोई भी सवाल नहीं रहेगा मैंने ये वीडियो बहुत लेट बनाया क्योंकि मुझे पता था कि इसके बारे में कंपम इंपॉर्मेशन आए उससे पहले वीडियो बनाने का कोई भी महत्वा नहीं रहे जाता तो दोस्तों मैंने अलग लग जानकारिया इकटा की और के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूं और आपको complete detail में step by step जानकारी में आपको देने वाला हूं तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप मारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके all notification on करना बिल्कुल ना भूले इसके अलागर आपको यह जानना है कि online आवजन इसका किस प्रकार से किया जाता है तो पहले ही वीडियो बना हुआ है इसी वीडियो के निचे लिंक आपको मिल जाएगा तो यह दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो तो दोस्तों पहला पॉइ तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो imitra.rastan.gov.in के download section पे जो forum है वह forum बिल्कुल वेद है दूसरा forum है दोस्तों food department की website पे जो forum upload है वो पुरा का पुरा वेद है तो दोस्तों जो imitra के download section पे जो forum है उसका link directly मेरे portal पे दिया हुआ है तो वहाँ से आप directly उस forum को download कर सकते हैं साय forum grammar शत्र का हो या फिर शत्र का हो ये share page का forum है और यही forum online आवजन में लगेगा इसके अत्रिक कोई भी अन्य forum नहीं लगया जा सकता अगर किसी ने type करके बनाया है या पिर कहीं किसी और तरीके से बनाया है edit करके तो वो forum बिल्कुल नहीं सलेंगे जो यह forum online upload है यही forum उपयोग में लिए जा सकते हैं इसके अत्रिक किसी भी forum का उपयोग आप नहीं कर सकते हैं तो पहला तो है आवजन forum अब दोस्तों दूसरी बात आती है कि इस आवजन के पीछे क्या क्या document लगेंगे यह सबसे महत्वकून point है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता नहीं है तब तक आपको आवजन नहीं करना है दूसरा है यहाँ पर अधारकार और अधारकार के साथ ही साथ आप परिवार के सभी सदस्यों के अधारकार ले सकते हैं इसके दोस्तों एक कारण में बताता हूं कि जो आपका offline forum है जब आप फिलब करेंगे तो वहाँ पे जो अब दोस्तों समंधित वरक के प्रमान पतर से यहाँ क्या मतलब है मालो की कोई निर्मान सर्मिक है और उसके सर्मिक काड़ बना हुआ यानि की labor diary बनी हुई है तो दोस्तों वो labor diary यहाँ पर सलगन करेगा इसी परकार से कोई pensioner है किसी भी योजना के तहत pension ले रहा है जैसे दोस्तों की समंधित जो भी आपकी व्मारी है इससे समंधित पनाद काह्तर होता है वो सलगन कर लेंगे इसके अलाव छुन पर ऽाया यहां प यह जो तो मैंने डोकिमेंट कहें, इसके अतरिक, अगर कोई स्टीट वेंडर है, सबसे महतुपून पॉइंट है, स्टीट वेंडर, यानि कि जो हाथ लाजी वगरा लगाते हैं, तो समझनित नगरपाली का या पर पंचायत के दोरा, एक स्टीट वेंडर परमानपत्र दिया जाता हैं, तो वो सलगना करके भी आवजन किया जा सकता है, इसके लाख उसे जाती से समझनित कैटेगरिया हैं, कि इस जाती वाला आवजन कर सकता है, उस जाती वाला तो इसके मामलों में जाती परमानपत्र सलगना किया जा सकता है, तो दोस्तो एक कोई भी उसके वरग से सम्धित पर्मानपत्र लगाना हुगा, मालों की किसान हैं लगू किसान की सिर्णि के अंतरकत आता हैं, तो यहां पे भूमी पर्मानपत्र को सलगना कर लेगा, तो दोस्तों जिस वरग का आप आजह istem रहे हैं कि मैंने आपको complete detail में समझा लिया इसका offline forum कुन सा लगेगा वो भी समझा लिया अब दोस्तों इसके अंदर होती है जास report याने कि जास करवानी होती है और जास करवाने के लिए जास परपत्र की जरूत होती है तो दोस्तों आप online वीडियो देखेंगे या पिर कहीं से अपनी LSP से जानकारे लेंगे तो आपको अलग-लग format गिया जाएगा और आपने भी देखा होगा इंटरनेट पे जिस किसी वीडियो के डिक्रिशन में आप forum मिलेगा या पिर किसी भी LSP के दिवारा forum मिलेगा सभी forum के जो जास परपत्र हैं वो बिलकूल अलग-अलग है अब दोस हैं यहां पर ग्राम सिवक की रिपोर्ट करनी है इसके अ pilots के यहां पर कि अंटर्प सर पंच होता है इसकी कर्व रिपोर्ट करनी है तो इस प्रकार के अलग-अलग format और ऑर दोस तो यह format अलग-अलग होने के पीशे कारण हैं कि यह जो format है वह अलग-अलग ब्लॉक इस तर हुआ है तो वो फॉरम और जो आपके पास अन्य तैसिल से जो बहुत जारी हुआ है जो उपकंड कारगले से वो फॉरम अलग होगा दोनों ब्लोग के फॉरम समान नहीं हो सकते तो आपको यह ज्यान रखना है कि आप जिस ब्लोग के अंदर बैटे हैं उस ब्लोग का फॉरम क हो सकता है कंपंड नहीं है लेकिन हो सकता है तो दोस्तों सभी ब्लोग वालों ने ज्यादातर यह पॉरम जारी किये हैं किसी में इस डिस्टिक लेवर में भी जारी होगे तो उस डिस्टिक में पूरा का पूरा एक ही चलेगा तो यहाँ पे पहले आप अपने उपकंड कार पॉरमेंट आपको नहीं लेना है अगर वो पॉरमेंट लेंगे तो आपका पॉरम रिजेक्ट हो जकता है तो यहां पर दोस्तों एक तो आप लाइन पॉरम सभी के लिए समाने आप राजतान के किसी भी कौने से हैं और यह पॉरम किस परकार से डाउनलोड करना है उसका करें वहां से पॉरम ले और वो पॉरम लगा के उसके अंदर जिस जीस के जास करने के लिए कहा जा रहा है वो जास रिपोर्ट से लगन करें लेकिन दोस्तों मैं आपको एक पॉइंट ये बता दीता हूं कि जो जास करवानी है ज्यादतर मामलों के अंदर वो एक तो है कि कोई बंदा पॉर्म लेके जाता है मान लोग की वह पठवारी के पास गया अब पठवारी को यह पर्माने करना है कि उसकी आय सिमा क्या है तो वह मांग सकता है कि आप इतना आय पर्मान पत्र लेकिया है तो उस मामलों में आय पर्मान पत्र से लगने करना है अगर मांग की जाए तो तो उस मामलों में कोई सा भी आप आया पर्मान पतर से लगने कर सकते हैं इसका अभी तक कोई नियम नहीं है कि ये फॉर्मेट लगाना है वो फॉर्मेट लगाना ऐसा बिल्कुल नहीं है लेकिन दोस्तों आप ये कोशी ना करें कि सात्रवधी वगरा के वो फॉर्मेट आप बिल्कुल ना लगाए इसके अतरिक जो कॉमेट फॉर्मेट है वो कोई भी लगाया जा सकता है तो वो डोकुमेंट सभी के लिए अलग अलग होता है कोई बार्यके से समझा लूँगा जितना बारीके से बहुत जलनी मिलेंगे एक नए दमदार वीडियो के साथ